नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः टार with Alok online institute में। मैं गौरव निरंजन एक बार पुनः आपके सामने उपस्थित हूँ यूपी टीईटी की वैकेंसी को लेकर। उत्तर प्रदेश में जो शिक्षक भर्ती परीक्षा है, उस शिक्षक भर्ती परीक्षा का प्रथम चरण जो होता है उसके लिए आपकी एलिजिबिलिटी मांगी जाती है, आपको यूपी टीईटी पास होना चाहिए। और इस परीक्षा की तैयारी के लिए हमारा संस्थान पूर्ण रूप से कृतबद्ध है और हमने पहले भी, इसके पहले भी यूपीटीईटी के बैच चलाए हैं जिनमें हमने 100% सफलता दी है बच्चों को। तो ये नोटिफिकेशन आने वाला है और एक महत्वपूर्ण वैकेंसी है। आप उत्तर प्रदेश में चाहे प्राइमरी का मास्टर बनिएगा या जूनियर का मास्टर बनिएगा, उसके लिए आपको यूपीटीईटी पास होना अनिवार्य है। कुल मिला के पांच सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें गणित है आपका, बाल मनोविज्ञान है, संस्कृत और इंग्लिश में से कोई एक आप एक रख सकते हैं, हिंदी, और उसके बाद आता है मेरा पोर्शन एक पर्यावरण, जिसको शॉर्ट में हम ईवीएस भी बोलते हैं, एनवायरनमेंट साइंस, ठीक ना। तो पर्यावरण को लेकर मैं गौरव निरंजन आपके सामने उपस्थित हूं और हम बिल्कुल नॉर्मल से चलेंगे, प्रारंभिक अवस्था से चलना हम लोग प्रारंभ करेंगे। बखूबी मैं ये बात जानता हूं कि आप लोगों में से कई सारे लोग ऐसे होंगे जो पर्यावरण का अर्थ, पर्यावरण की परिभाषा, पर्यावरण के घटक, पर्यावरण के प्रकार, ये सारी चीजों से परिचित होंगे। फिर भी मैं शुरुआत से ही इस चीज को प्रारंभ कर रहा हूं कि हम मान के चल रहे हैं कि आप जो जानते हैं वो अच्छा है, लेकिन जो चीजें मैं पढ़ा रहा हूं शायद उनमें से कुछ चीजें ऐसी होंगी जिन तक, जहां तक आपकी नजर आज तक नहीं पहुंची होगी, तो आप उन चीजों को अच्छे से देखिएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि पर्यावरण होता क्या है, ठीक है ना, पर्यावरण होता क्या है, तो इसको और अच्छी भाषा में समझने के लिए हम पर्यावरण का एक दूसरा नाम रख देते हैं। ये मैंने रख दिया, और पर्यावरण का मैंने एक दूसरा नाम रख दिया वातावरण। क्या नाम दे दिया मैंने एक, हमने एक नाम दे दिया इसको वातावरण। वातावरण, इस पर्यावरण शब्द में दो शब्द हैं। पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, एक का अर्थ है परि और दूसरे का अर्थ है आवरण, जो आप कक्षा छठी क्लास से ही इसको पढ़ते आ रहे हैं। पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें एक है परि और दूसरा है आवरण। परि का अर्थ होता है चारों ओर, परि का अर्थ होता है चारों ओर, और आवरण का अर्थ होता है घेरे हुए। आवरण का अर्थ होता है घेरे हुए, अर्थात जो हमें चारों ओर से घेरे हुए है, हमें चारों ओर से ढके हुए है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम पर्यावरण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? तो उसको हम पर्यावरण कहते हैं। लेकिन वास्तव में अगर देखा जाए तो ये आधी परिभाषा है, लेकिन वास्तव में अगर देखा जाए तो यह परिभाषा आधी है। इसमें यह कहा जा रहा है कि जो हमें चारों ओर से घेरे हुए है उसे हम पर्यावरण कहते हैं। जो हमें चारों ओर से घेरे हुए है उसे क्या कहते हैं? उसे हम पर्यावरण कहते हैं। सपोज दैट आप जिस रूम में बैठकर मेरी क्लास को देख रहे हैं या इस क्लासरूम में जहाँ पर मैं आपकी कक्षाएँ ले रहा हूँ, आप देखिएगा चारों ओर से एक कमरा मुझे, ये रूम मुझे चारों ओर से कवर किए हुए है, चारों ओर से मुझे ढके हुए है, तो क्या इस कमरे को मैं अपना पर्यावरण कहूँ? क्या ये तर्कसंगत है? क्या ये सही है? तो यह सही नहीं है। ये चार दीवारी जो है, ऊपर एक छत है, पाँच दीवारी जो है, यह हमें चारों ओर से ढके हुए है, तो इसको हम अपना पर्यावरण नहीं कह सकते हैं, है ना। तो ये अधूरी परिभाषा है, एक कक्षा छह तक की परिभाषा है। जब बच्चा प्रारंभ अवस्था में पढ़ता है तो उसे छोटी छोटी चीजें सिखाई जाती हैं, आपने भी सीखी होंगी। पहले आपको टाफोर टमाटर होता है, काफोर कबूतर होता है, ऐसे समझाया गया होगा। फिर दूसरे स्टेज में आपसे इमला लिखाई गई होगी। पहले स्टेज में आपसे जो ओलम होती है, हिंदी की वर्णमाला जो होती है, ओलम बोलते हैं उसे, उसे आपको सिखाया जाता है। आ फोर अमरूद होता है, बड़ा आ मतलब आम होता है, ऐसे होता है ना। तो जब बच्चा छोटा होता है तो उसे नॉर्मल सी चीजें सिखाई जाती हैं, लेकिन जब वो धीरे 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 बड़ा होता है, धीरे धीरे जब वो विकसित हो जाता है, उसका विकास हो रहा होता है, तो चीजों की और गहराई में जाके उसे समझाया जाता है और डिटेल में चीजों को समझाया जाता है। तो आइएगा, इस ये परिभाषा मैं ये नहीं कह रहा हूं कि गलत है, परिभाषा पूर्णतः सही है, लेकिन इसमें थोड़ी सी चीजें हम और ऐड करेंगे, थोड़ी सी चीजें इसमें हम और ऐड करेंगे। देखिएगा, चारों ओर से घेरे हुए, चारों ओर से कौन घेरे हुए? तो हमें जो चारों ओर से घेरे हुए है उसको हमने एक नाम दे दिया, उसको हमने एक नाम दे दिया वातावरण। तो अब डेफिनेशन हो गई कि एक ऐसा वातावरण जो हमें चारों ओर से घेरे हुए है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम पर्यावरण कहते हैं। एक ऐसा वातावरण जो चारों ओर से हमें घेरे हुए है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम पर्यावरण कहते हैं। अगर हम देखें कि इस वातावरण के अंतर्गत कौन-कौन शामिल है, तो इस वातावरण के अंतर्गत अगर देखा जाए तो मिट्टी आती है, मृदा होगी, होगी या नहीं होगी, जल होगा, वायु होगी, सूर्य का प्रकाश होगा यानी ऊर्जा होगी, जीव जंतु शामिल होंगे, जीव जंतु शामिल होंगे, और जीव जंतुओं के साथ साथ क्या होगा? पेड़ पौधे होंगे, पेड़ पौधे, जीव जंतु और पेड़ पौधे। एक वातावरण में यही सब होता है। आप देख लीजिए कोई भी चीज का निर्माण होगा इन्हीं सारी चीजों से मिलकर बना होगा, वो इन्हीं सब चीजों से मिलकर किसी भी चीज का निर्माण होगा। यहां पर गौर से समझने वाली बात यह है कि जो मृदा है, जल है, वायु है, ऊर्जा है, ये जो है ये कैसे हैं? ये अजैविक हैं, तो इसको हमने एक नाम दे दिया अबायोटिक कंपोनेंट्स, अजैविक घटक। क्या नाम दे दिया? अजैविक घटक। और जो जीव जंतु हैं और पेड़ पौधे हैं, ये जीव जंतु और जो पेड़ पौधे हैं, इनमें श्वसन की प्रक्रिया होती है, सांस लेते हैं और सांस लेने के क्रम में क्या करते हैं? श्वास लेने के क्रम में क्या करते हैं? ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं जीव जंतु और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस करते हैं, बाहर निकालते हैं वातावरण में। वहीं पौधे क्या करते हैं? पौधे क्या करते हैं? तो पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और रिमूव किसे, छोड़ते किसे, बाहर किसे निकलते हैं? ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं। तो जीव जंतु और पेड़ पौधों में श्वसन की क्रिया होती है और श्वसन की क्रिया जिसमें भी होगी, हमेशा याद रखिएगा, उनको हम जीवित बोलते हैं, यानी उन घटकों को हम नाम दे देते हैं जैविक घटक। क्या नाम दे देते हैं? तो उन घटकों को एक नाम दे दिया जाता है और नाम दे दिया जाता है जैविक घटक। अब यहाँ पर आके हमारी डेफिनेशन अब पूरी होती है। अब इसी डेफिनेशन को हम एक शब्द एक लाइन में आपको बोलकर दिखाते हैं। एक ऐसा वातावरण जिसमें जैविक और अजैविक घटक होते हैं। एक ऐसा वातावरण जिसमें जैविक और अजैविक घटक होते हैं और यह वातावरण हमें जब चारों ओर से कवर कर लेता है तो इसी वातावरण को नाम दे दिया जाता है पर्यावरण। इसी को क्या नाम दे दिया जाता है? पर्यावरण। और पर्यावरण में समझिएगा, अच्छे समझिएगा, पर्यावरण में जो मूलभूत इकाई होती है पर्यावरण की, या पर्यावरण का जो सबसे सक्रिय घटक होता है, इन घटकों में जो सबसे सक्रिय घटक होता है वो जीव जंतु है। और जीव जंतु के अंतर्गत ही कौन आता है? जीव जंतु के अंतर्गत ही मानव आता है। जीव जंतु के अंतर्गत ही कौन शामिल है? तो मानव। तो पर्यावरण का सबसे महत्वपूर्ण घटक अगर आपसे पूछा जाए तो पर्यावरण का सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या होगा? मानव होगा। बिना मानव के ये सारी चीजें संभव नहीं है, बिना मानव के ये सारी चीजें संभव नहीं है। तो अब पूरी डेफिनेशन हमारी हो गई कि जैविक और अजैविक घटकों से निर्मित एक ऐसे एक ऐसा वातावरण जो चारों ओर से मानव को कवर किए होता है, जो चारों ओर से मानव को घेरे हुए होता है, उसको मानव का क्या कहा जाता है? पर्यावरण कहा जाता है। उसे मानव का पर्यावरण कहा जाता है। और चूँकि मानव पर्यावरण का सबसे महत्वपूर्ण घटक होता है, इसलिए मानव पर ही पर्यावरण के संरक्षण की सर्वाधिक ज़िम्मेदारी होती है। पर्यावरण को बनाए रखने की सर्वाधिक ज़िम्मेदारी किसके पास है? मानव के पास। पेड़ लगाने का कार्य कौन करेगा? मानव करेगा। वृक्ष, वृक्ष अगर बात करेंगे तो वृक्ष कहाँ लगेंगे? स्थल पे लगेंगे, यानी मृदा में लगाए जाएँगे। अब मृदा में जब वृक्ष लगाए जाएँगे तो वृक्ष लगाने के बाद उन वृक्षों को जल की भी आवश्यकता होगी। हमें जल कहाँ से मिल जाएगा? यहाँ से मिल जाएगा। अब जब पौधा हमने लगा दिया है, उसमें हम जल डाल रहे हैं, वो फलेगा फूलेगा और क्या करेगा? ऑक्सीजन बाहर निकालेगा। उस ऑक्सीजन को मानव ग्रहण करेगा और मानव के द्वारा निकाली जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड को कौन ग्रहण कर लेगा? कौन ग्रहण कर लेगा? पेड़ पौधे। तो पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को रिप्लेस करते हैं, बाहर निकालते हैं और ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं, जिस कारण से हमारे वायुमंडल का जो संतुलन है वो बना रहता है। यही कारण है कि आपसे कई बार कहा जाता है कि अगर पृथ्वी पर जीवन आगे बनाए रखना है हमें, तो हमें क्या करना होगा, हमें अपने पर्यावरण को संरक्षित करना होगा। हमें अधिक मात्रा में पेड़ पौधे लगाने होंगे, हमें अधिक मात्रा में जो जल है, जल का भंडारण करना होगा। मिट्टी को हमें क्या बनाना होगा, मिट्टी को हमें उर्वर बनाना होता, मिट्टी को उर्वर बनाना होता है, ठीक ना। तो ये सभी हो गए। अब वो आपसे केवल इतना पूछेगा कि पर्यावरण के दो घटक कौन से हैं, तो पर्यावरण का एक घटक अजैविक हो गया जिसमें ऐसी चीजें आएँगी जो निर्जीव होंगी, और एक जैविक हो गया जिसमें ऐसी चीजें आएँगी जो सजीव होंगी, जिनमें श्वसन की प्रक्रिया होगी, जिनमें क्या होगी, श्वसन की प्रक्रिया होगी, ठीक है। चलिए, शायद आपको इतनी सारी चीजें समझ में आई होंगी। मैं बिल्कुल बेस बना के चल रहा हूं, बिल्कुल बेस बना के चल रहा हूं। अगला देखिएगा, अगला अगर हम बात करते हैं तो पर्यावरण की संरचना तथा प्रकार। तो पर्यावरण की संरचना में क्या-क्या शामिल है, तो पर्यावरण की संरचना में तो जैविक घटक शामिल है और अजैविक घटक शामिल है, लेकिन यहां पर अजैविक घटकों को मैंने भौतिक घटक लिख दिया। अजैविक घटकों को हमने क्या लिख दिया यहां पर, फिजिकल कंपोनेंट्स, यानी भौतिक घटक, और भौतिक घटक के अंतर्गत स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल शामिल है। अच्छे समझिएगा, पर्यावरण की संरचना की अगर आप बात करते हैं तो यहां मैं दूसरे शब्दों में लिख दे रहा हूं, यहां पर दूसरे शब्दों में लिख दे रहा हूं। पर्यावरण की अगर संरचना की बात की जाए तो ये पर्यावरण किससे मिलकर बना है, तो यह पर्यावरण मिलकर बना है अजैविक घटक से। किससे मिलकर बना है, अजैविक घटक से। और यहां पर अजैविक घटकों को क्या नाम दे दिया, भौतिक, ठीक है ना। तो हम ये भी कह सकते हैं कि पर्यावरण की एक इकाई भौतिक पर्यावरण होती है। क्या होती है, भौतिक पर्यावरण। अभी कुछ समय पहले ग्यारह अक्टूबर को पीसीएस की परीक्षा हुई थी, उसमें इस प्रकार का एक क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा पर्यावरण नहीं होता है, सांस्कृतिक पर्यावरण होता है। जी, मनुष्य के और जीव जंतुओं के जब सांस्कृतिक गुण एक समान हो जाएं तो जिस पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण होगा या जिस पर्यावरण का निर्माण होता है उसे सांस्कृतिक पर्यावरण कहा जाता है, ठीक है ना। अभी आगे आने वाले समय में आपको बायोडायवर्सिटी समझाऊंगा, जैव विविधता समझाऊंगा, तब ये बातें आपको और ज्यादा समझ में आएंगी। जैव विविधता वास्तव में होती क्या है? जैव विविधता जो शब्द है वो डब्ल्यू सी रोजेन नामक वैज्ञानिक के द्वारा दिया गया और उन्होंने कहा कि पृथ्वी पर जहां पर भी एक प्रकार के जीव जंतु या एक प्रकार की वनस्पति या एक प्रकार के पेड़ पौधे नहीं पाए जाएंगे, बल्कि कई प्रकार के जीव जंतु या कई प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं। तो ये जो इकाई का निर्माण हुआ है, इस इकाई को ही उन्होंने क्या नाम दे दिया, जैव विविधता। भारत में सर्वाधिक जैव विविधता है। आप उत्तर प्रदेश में देखिएगा अलग प्रकार के लोग मिलेंगे। राजस्थान जाइएगा, अलग प्रकार के लोग मिलेंगे। आप पूर्वोत्तर भारत चले जाइएगा, मणिपुर है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, अलग प्रकार के लोग मिलेंगे। आप दक्षिण भारत चले जाइएगा, अलग प्रकार के नाम मिलेंगे। ठीक ना? नामों में भी विविधता है, पहनावे में भी विविधता है, बोली में भी विविधता है खान पान में भी विविधता है, संस्कृति में भी विविधता है। संस्कृति में भी विविधता है। आप देखिएगा, उत्तर भारत में, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में ही देख लीजिएगा, उत्तर प्रदेश में एक बुंदेलखंड रीजन है जो उत्तर प्रदेश के सबसे दक्षिण वाले भाग में है। मैं अधिकांश लोग जानते होंगे, बुंदेलखंड से बिलोंग करता हूँ, कई बार मैं खड़ी भाषाएँ बोल जाता हूँ, बुंदेलखंडी बोल जाता हूँ। और यहाँ जहाँ पर मैं इलाहाबाद में हूँ और थोड़े इसके पूर्व में चलिएगा तो यहाँ पूर्वांचल आता है, पूर्वांचल। यहाँ पर एक एक त्योहार बहुत धूमधाम से मनाया जाता है जिसका नाम है छठ पूजा। दीपावली के बाद होती है। दीपावली के बाद दौज, तीज, चौथ, पांच, उसके बाद छठ पूजा होती है। गंगा मैया की उसमें पूजा की जाती है। बुंदेलखंड रीजन में ऐसी कोई भी पूजा नहीं की जाती, ऐसा कोई भी त्योहार नहीं मनाया जाता है। वहां का सबसे बड़ा त्योहार दीपावली ही होता है। किसमें विविधता होगी बाबू? संस्कृति में विविधता, धार्मिक विविधता भी हम कह सकते हैं। तो ये धार्मिक विविधता हो गई। हम इसी को अलग-अलग कल्चर जब मिल जाते हैं तो इसी को हम क्या नाम दे देंगे? सांस्कृतिक विविधता। ठीक ना? तो सांस्कृतिक विविधता होती है, आर्थिक विविधता होती है, या सांस्कृतिक पर्यावरण कह लीजिएगा, आर्थिक पर्यावरण होता है, उसके बाद भौतिक पर्यावरण होता है, जैविक पर्यावरण होता है। कई सारे पर्यावरण हैं, धीरे-धीरे आपको सब समझना है। तो अजैविक घटक होता है और दूसरा कौन सा घटक होता है? तो दूसरा होता है आपका जैविक घटक, अजैविक घटक और जैविक घटक। अब यहां पर भौतिक पर्यावरण की बात की जा रही है, पर्यावरण के प्रकार एवं संरचना में भौतिक पर्यावरण की बात की जा रही है। तो यहां पर तीन पर्यावरण इसके अंतर्गत आते हैं, स्थल पर्यावरण या स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल। इसी को अभी हमें समझना है, बाद में पारिस्थितिकी तंत्र भी आपको समझाऊंगा, तब ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर बात करते हैं कि तो जो हमारा ग्लोब है, इस ग्लोब के लगभग 29 प्रतिशत क्षेत्रफल पर, इस ग्लोब के लगभग 29 परसेंट, उनतीस प्रतिशत भाग पर स्थल पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? स्थल पाए जाते हैं। स्थल वास्तव में होता क्या है? अगर हम स्थल को परिभाषित करते हैं, अगर हम स्थल को परिभाषित करते हैं तो इंग्लिश में इसे लिथोस्फीयर कहा जाता है, L I T H O S P H E R E. क्या कहा जाता है? इंग्लिश में लिथोस्फीयर कहा जाता है। और लिथोस्फीयर दो शब्दों से मिलकर बना है। लिथोस्फीयर दो शब्दों से मिलकर बना है, लिथो और स्फीयर। स्फीयर का अर्थ होता है मंडल, स्पेयर का अर्थ होता है मंडल और लिथो का अर्थ होता है चट्टान। लिथो का अर्थ क्या होता है? तो लिथो का अर्थ होता है चट्टान। अर्थात चट्टानों से निर्मित मंडल को, चट्टानों से निर्मित मंडल को हम स्थल मंडल कहते हैं। अब बात आती है सर, इन चट्टानों का निर्माण कैसे हुआ? ज्वालामुखी प्रक्रिया के द्वारा हुआ। ज्वालामुखी प्रक्रिया में होता क्या है? पृथ्वी के धरातल के अंदर की परतों से गर्म गलित पदार्थ बाहर निकलता है और उस गर्म गलित पदार्थ को हम लावा कहते हैं। क्या कहते हैं? लावा। और ये लावा जब धरातल पर आता है, धीरे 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 ठंडा होता है, शीतलीकरण की प्रक्रिया होती है और धीरे धीरे ठंडे होने के बाद इससे किसका निर्माण हो जाता है? चट्टानों का निर्माण हो जाता है। तो धरातल पर जितनी भी चीजें पाई जाएँगी, चाहे वो मिट्टी हो, चाहे वो खनिज हो, चाहे चट्टानें हो, चाहे भूकंप हो, चाहे ज्वालामुखी हो, चाहे पर्वत हो, नदी हो, पठार हो, मैदान हो, इस सभी के सब पेड़ पौधे हो, इस सब के सब किसके अंतर्गत आएँगे? स्थल मंडल के अंतर्गत आएँगे। और स्थल मंडल पूरे ग्लोब के यानी पूरे पृथ्वी के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर है? उनतीस प्रतिशत भाग पर है। पूछा गया प्रश्न। अगला है जलमंडल। और जलमंडल को अगर इंग्लिश में बात करते हैं तो हाइड्रोस्फीयर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाइड्रोस्फीयर कहा जाता है। और ये अगर जलमंडल की बात हम करते हैं तो ये धरातल के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर है? अगर 29 पर ये है तो ये कितने प्रतिशत भाग पर है? लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग पर है। किस भाग पर है? इकहत्तर प्रतिशत भाग पर है। क्या आपका? जलमंडल। ठीक है ना? चूँकि पृथ्वी के हम इसको तीन चौथाई मान ले रहे हैं, सौ प्रतिशत को अगर हम सौ का तीन चौथाई निकालते हैं तो बाबू पचहत्तर आता है, तो हम इसको तीन चौथाई मान लेते हैं और इसको एक चौथाई मान लेते हैं। हालाँकि हमने चार यहाँ ऐड किया और चार यहाँ पर माइनस कर दिया। तो पृथ्वी के लगभग तीन चौथाई भाग पर जल है। और सूर्य के सूर्य के अगर आप अंतरिक्ष से देखते हैं तो सूर्य की किरणों के प्रकीर्णन के कारण व्यतिकरण होता है, प्रकीर्णन होता है, परावर्तन होता है, विवर्तन होता है, कई सारी प्रक्रियाएँ हैं ये भूगोल में पढ़ाएँगे हम आपको। तो अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी का जो रंग है वो नीला दिखाई देता है। और नीला दिखाई देने का कारण क्या है? तो नीला दिखाई देने का कारण यह है कि अधिकांश क्षेत्रफल पर जल है और जल के कारण इसका रंग नीला दिखाई देता है पृथ्वी का, और नीले रंग के कारण ही इस ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है। इस ग्रह को क्या कहा जाता है? नीला ग्रह कहा जाता है। तो पूरा जो हमारा ग्लोब है, पूरी जो हमारी पृथ्वी है, उस पर जो वितरण है, तो जलमंडल सर्वाधिक भाग पर है इकहत्तर प्रतिशत पर और स्थल मंडल उनतीस प्रतिशत पर। स्थल मंडल उनतीस प्रतिशत पर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला पर्यावरण कौन सा है?
या पर्यावरण की कौन सी इकाई पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाती है? स्थलमंडल पर्यावरण या धरातलीय पर्यावरण भी बोल सकते हैं इसको हम, जलीय पर्यावरण या जलमंडल, तो वो यही शब्द यूज़ करता है, धरातलीय पर्यावरण, जलीय पर्यावरण, वायुमंडलीय पर्यावरण, नन ऑफ़ these, इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है धरा सॉरी जलीय पर्यावरण। कौन सा? जलीय पर्यावरण। अब इसके अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? इसके अंतर्गत हम सागर पढ़ेंगे, महासागरों को पढ़ेंगे, खाड़ियों को पढ़ेंगे, जल संधियों को पढ़ेंगे, है ना, झील पढ़ेंगे। इसके अंतर्गत हम जहां जहां पानी पाया जाएगा, पानी में रहने वाले हम जलीय जीव जंतुओं का अध्ययन करेंगे इसमें। और किसका अध्ययन करेंगे? प्रवाल भित्तियों का अध्ययन करेंगे। एक क्वेश्चन पूछता है प्रवाल भित्तियों से, यूपीपीसीएस आयोग, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा अभी हाल ही में समीक्षा अधिकारी की परीक्षा हुई, उसमें पूछा गया यहाँ से एक प्रश्न, रामसर सम्मेलन किससे संबंधित है? आर्द्र भूमियों के संरक्षण से संबंधित है। और आर्द्र भूमियों का अर्थ क्या है कि ऐसी भूमि जहाँ पर नमी की मात्रा, जहाँ पर जल लंबे समय तक रहे, जहाँ पर नमी की मात्रा अधिक होती है, उसे हम आर्द्र भूमि कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है? उसे एक नाम दिया जाता है, आर्द्र भूमि कहा जाता है। तो ये सब किसके अंतर्गत आ जाएँगे? जलमंडल। अब आता है वायुमंडल। तो वायुमंडल को इंग्लिश में हम एटमॉस्फेयर कहते हैं, एटमॉस्फेयर बोलते हैं ना कि मेरा, हमारा एटमॉस्फेयर बहुत गंदा हो गया है, ठीक ना, एटमॉस्फेयर वायुमंडल है। वास्तव में देखा जाए तो ये वायुमंडल है क्या? तो वायुमंडल विभिन्न गैसों का विषमांगी मिश्रण है, विभिन्न गैसों का, विभिन्न गैसों का मिश्रण है, विभिन्न गैसों का ये क्या है? मिश्रण है। तो कई सारी गैसें हैं, उन गैसों के मिश्रण के फलस्वरूप ही, उन गैसों के मिश्रण के फलस्वरूप ही किसका निर्माण होता है? वायुमंडल का। अगर हम बात करते हैं वायुमंडल की, तो देखिएगा ये हमारी पृथ्वी है और ये पृथ्वी की ये सरफेस है, पृथ्वी की सतह है, सरफेस, ये पृथ्वी की सरफेस है और इसके चारों ओर गैसों का या वायु का जो आवरण पाया जा रहा है, उस आवरण को ही क्या नाम दिया जाता है? उस आवरण को नाम दिया जाता है वायुमंडल। क्या नाम दिया जाता है? तो इस आवरण को नाम दिया जाता है वायुमंडल। और वायुमंडल में विभिन्न गैसें अलग-अलग अनुपात में पाई जाती हैं। सर्वाधिक मात्रा में नाइट्रोजन पाई जाती है 78%, ऑक्सीजन पाई जाती है 21%। यहीं से एक प्रश्न पूछ लिया, वायुमंडल में लगभग 99% क्षेत्रफल पर या वायुमंडल में लगभग 99% भाग किन दो गैसों का होता है? तो नाइट्रोजन 78 है, ऑक्सीजन 21 से आप ऐड कर लीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा? 99 आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 99। आपको मैं बाबू विश्वास दिलाता हूं, जो हमारे पुराने छात्र हैं, जो हमसे किसी ना किसी बैच में पढ़ चुके हैं, और वो छात्र मुख्य रूप से जो पिछली बार यूपीटीईटी के बैच में हो या सुपर टेट के बैच में हो, वो आपको बता सकते हैं। और प्लीज़ बाबू, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट हैं, आपके कमेंट और आपके लाइक ही हैं जो हम लोगों को ऊर्जा देते हैं। अभी सुबह के सात बज रहे हैं और मैं यहाँ पर आके आपकी क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक ना? आठ बज रहे हैं, आठ बज रहे हैं और मैं आपकी क्लास यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक ना? आठ बज रहे हैं, नौ, आठ बजे मैं आया था, नौ बजे रहे हैं, मैं आपकी क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो हम लोगों को ऊर्जा मिलती है आपसे, और ऊर्जा तब मिलती है जब आप हमारे लिए हमारे वीडियो को लाइक करते हैं, हमारे वीडियो पर कमेंट करते हैं। शेयर के लिए मैं कभी नहीं कहता हूं, आप लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा, तो जो पुराने स्टूडेंट है वो आपको बता सकते हैं। और प्लीज बताइएगा इन छोटे भाई बहनों को अपने कि यहाँ इस संस्थान से जो भी पढ़कर गया है वो निश्चित रूप से सफलता अर्जित किया है। और साथ ही साथ जो भी बातें आपके, आपको आपके टीचर, हम हैं, संदीप सर हैं, रवि सर हैं, कोई भी टीचर हो, जो भी प्रॉमिस हम क्लास में या पब्लिक क्लासों में करते हैं, वह प्रॉमिस हम लोग पूर्णता साबित करते हैं कि हमने ऐसा कहा था और हम वैसा करते भी हैं, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, चाहे डाउट सेशन हो, कितनी क्लासें लेनी है, साथ ही साथ में आपको कैसे रिवीजन कराना है, मैराथन क्लास हैं, बिल्कुल महत्वपूर्ण प्रश्न आपके पास भेजे जाते हैं, सब कुछ। और लगभग लगभग अगर 150 प्रश्न आते हैं, 150 प्रश्न आते हैं यूपीटीईटी की परीक्षा में, आपको इतनी प्रैक्टिस कराई जाती है कि क्लास नोट से ही आप 125 प्लस क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं, एक क्लास नोट्स में ही मिल जाते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आयोग एक दो प्रश्न यहाँ वहां से भी पूछ लेता है, अब यहाँ वहां से पूछने का कोई मतलब फिर रह नहीं जाता है, ठीक ना। चलिएगा, आइएगा, हम आते हैं अपने पॉइंट पर जहां पढ़ रहे थे। तो ये वायुमंडल हो गया, इसके अलावा वायुमंडल में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन हो गई, <clears throat> नाइट्रोजन हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, आर्गन होती है, कई सारी गैसें होती हैं। बस अभी आप इतनी इन्हीं दो को याद रखिएगा, आगे मैं आपको वायुमंडल पढ़ाऊंगा। अब वायुमंडल में अगर हम इसके आगे बात करें तो इस वायुमंडल की पांच परतें होती हैं। अगर पांच परतों की बात करें तो इसके अंतर्गत कितनी परतें आती हैं? पांच परतें आती हैं। क्षोभ मंडल है, समताप मंडल है, मध्य मंडल है, आयन मंडल है और बाह्य मंडल है। इन परतों का अध्ययन जो है वो हम कहां करेंगे? इन परतों का अध्ययन हम करेंगे कहां पर? वायुमंडल में। और साथ ही साथ वायुमंडल में हवाएं चलती हैं, वायुमंडल में पवन चलती हैं, तो हम पवनों का अध्ययन करेंगे। पवन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे वायुमंडल में पवनें चलती हैं और उन्हीं पवनों के कारण किसकी उत्पत्ति होती है? जल में जलधाराओं की उत्पत्ति होती है। और प्रत्येक बार परीक्षाओं में जलधाराओं से प्रश्न पूछे जाते हैं। यूपीपीसीएस परीक्षा में भी जलधाराओं से प्रश्न पूछे गए हैं, आरओ की परीक्षा में भी जलधाराओं से प्रश्न पूछे गए हैं और आपकी यूपीटीईटी की परीक्षा में भी हमेशा जलधाराओं से प्रश्न पूछे जाते रहे।
तो यहाँ पर हम पवन पढ़ेंगे, साथ ही साथ चक्रवात। प्रत्येक बार पूछा जाता है चक्रवात क्या है, चक्रवात कैसे आते हैं, कहाँ पर कौन सा चक्रवात आता है, करंट का मुद्दा हो जाता है। आपके रवि पी तिवारी सर आपको करंट पढ़ाएँगे और पूर्णतः सर बहुत अच्छे से करंट पढ़ाते हैं और सारी चीजों को समेकित करते हुए उनकी रटलो सीरीज से आपको सारे के सारे प्रश्न मिल जाएँगे। तो अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए, अब देखिएगा पैटर्न बदल रहा है, पा, पारंपरिक प्रश्न तो पूछे ही जाएँगे, साथ ही साथ आपसे नए प्रश्न भी पूछे जाएँगे, नए प्रश्न की प्रकृति भी। तो अगर पूछा जाए कि चक्रवात किस पर्यावरण की विशेषता है, तो चक्रवात जो है वो हमारे वायुमंडल पर्यावरण की क्या है, विशेषता है, वायुमंडलीय पर्यावरण की विशेषता है। तो वायुमंडल में इतनी सारी घटनाएँ घटित होती हैं, मौसमी घटनाएँ घटित होती हैं, ओला हो गया आपका, बारिश हो गई आपकी, कोहरा हो गया, कुहासा हो गया, बादलों का निर्माण हो गया, चक्रवात हो गए, पवन हो गई, हवाएँ हो गई, आपके वायुमंडल की परतें हो गई, इन सभी का अध्ययन जो है वो हम कहाँ करेंगे, तो इन सभी का अध्ययन हम करते हैं अपने वायुमंडल में, ठीक ना। आगे आइए, तो यहाँ पर हमने स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल को अच्छे से डिस्क्राइब किया है। बस इन्हीं को धीरे धीरे हमें एक दूसरे से लिंक करते हुए आगे बढ़ना है और लिंक आप ऐसे ही कर पाएँगे, पहले स्थल मंडल को जानेंगे तो जलमंडल को अच्छे समझ जाएँगे, और जलमंडल को अच्छे समझेंगे तो फिर किसको अच्छे समझ जाएँगे, वायुमंडल को अच्छे से समझ जाएँगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं जैविक पर्यावरण की। भाई दो घटक होते हैं, एक तो भौतिक जिसको हमने अजैविक पर्यावरण कहा आपका, और एक होता है जैविक। तो जैविक पर्यावरण में हमने अभी आपको बताया था, यहाँ दिखा देता हूँ मैंने कहा आपको समझाया था ये चीजें, देखिएगा। जैविक पर्यावरण क्या आता है, जीव जंतु, और क्या आते हैं, पेड़ पौधे आते हैं, जीव जंतु आते हैं और साथ ही साथ में क्या आते हैं, पेड़ पौधे आते हैं। तो जीव जंतु जिस पर्यावरण के अंतर्गत आएँगे उसे जंतु पर्यावरण कहा दे, कह दिया गया, अच्छे समझिएगा। और पेड़ पौधे जिस पर्यावरण के अंतर्गत आएँगे उसको एक नाम दे दिया गया वनस्पति पर्यावरण, ठीक है ना। ये दोनों आपस में एक दूसरे से अंतर संबंध रखते हैं। बिना वनस्पति के जंतुओं का जीवन संभव नहीं है और ना ही बिना जंतुओं के इन वनस्पतियों का जीवन संभव है, समझ रहे हैं ना। तो एक दूसरे से कहीं ना कहीं अंतर संबंध होते हैं, लेकिन अगर और डिटेल में चला जाए, और डिटेल में चला जाए तो जंतु पर्यावरण वनस्पति पर्यावरण पर सर्वाधिक या अधिक मात्रा में डिपेंड होता है, अधिक मात्रा में निर्भर होता है।
जंतु पर्यावरण किस पर निर्भर करता है? वनस्पति पर्यावरण पर। यहाँ से मैं किस क्वेश्चन पर आना चाहता हूं समझिएगा। मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि जंतु पर्यावरण वनस्पति पर्यावरण पर निर्भर रहता है, आश्रित रहता है। अगर वनस्पति पर्यावरण किसी स्थान पर अगर वनस्पति पर्यावरण नहीं है तो वहां पर जंतु पर्यावरण का विकास होना संभव नहीं है। ऐसा क्यों बोल रहे हैं हम? ऐसा इसलिए बोल रहे हैं, इस वनस्पति के अंतर्गत पेड़ पौधे आएंगे और पेड़ पौधे जो होते हैं वो उत्पादक होते हैं। पेड़ पौधे जो होते हैं उनको हम क्या नाम दे देते हैं? उत्पादक। और उत्पादक हम तब कह सकते हैं जब यह स्वपोषी होते हैं। और स्वपोषी का अर्थ होता है कि यह स्वयं भोजन का निर्माण करते हों, स्वयं भोजन निर्मित करते हो। तो पेड़ पौधे स्वयं निर्मित करते हो अपना भोजन, तभी हम इन्हें स्वपोषी कहेंगे। अगर ये स्वपोषी अपना भोजन निर्मित करते हैं तो इनको हम क्या नाम दे देते हैं? उत्पादक, प्रोडक्टर। अब ये जो वनस्पति हैं या ये जो जीव जंतु हैं, ये अपने भोजन का निर्माण स्वयं से कैसे करते हैं? फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया के द्वारा, प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपने भोजन का निर्माण कैसे करते हैं? तो यहां पर याद रख लीजिएगा, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा। किसके द्वारा? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। अब बताइएगा, जीव जंतु यानी हम और आप, आपके सामने जो जो भी जीव जंतु देखा है, कुत्ता है, भैंस है, बिल्ली है, गधा है, घोड़ा है, शेर है, हाथी है, ये सब क्या आ गए? जंतु पर्यावरण के अंग हो गए, जंतु पर्यावरण के घटक हो गए। अब बताइएगा, क्या आप अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं? बिल्कुल करते हैं। ऐसा तो है नहीं कि रोज किसी से मांगकर आप खाना खाते हो, आप भाई अपना खाना बनाते होंगे, स्वयं निर्मित करते हैं। नहीं, यहां पर खाना पकाने की बात नहीं हो रही, यहां पर प्राकृतिक रूप से खाने के निर्माण की बात हो रही है। यहां पर प्राकृतिक रूप से खाने के निर्माण की बात हो रही है। क्या हम और आप प्राकृतिक रूप से अपने भोजन का निर्माण करते हैं? नहीं करते हैं। गेहूं उगता है, हम उससे अनाज निकालते हैं, गेहूं है ना, गेहूं निकालते हैं, उसको हम चक्की पर ले जाते हैं, उसे आटा बनाते हैं, उस आटे को हम गूंथते हैं, वो रोटी बेलते हैं, उससे हम है ना चपाती बनाते हैं और तवे पर डालते हैं, उसकी सिकाई करते हैं और उसके बाद हम पक जाता है तब उसे खाते हैं। तो ये जो प्रक्रिया है ये प्राकृतिक प्रक्रिया नहीं है, ये तो मानव जनित प्रक्रिया हो गई।
मानव जनित। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं प्राकृतिक क्रिया। ये प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया हो रही है, ये प्राकृतिक प्रक्रिया है। कौन सी प्रक्रिया है? तो ये प्राकृतिक प्रक्रिया है और यहाँ पर प्राकृतिक प्रक्रिया की ही बात हो रही है। तो अगर हम जंतु पर्यावरण की बात करते हैं तो अगर ये उत्पादक हैं तो जंतु जो होते हैं वो उपभोक्ता होते हैं। उपभोक्ता हम उसको कहते हैं, इंग्लिश में कंज्यूमर बोला जाता है। उपभोक्ता हम उसको कहते हैं जो किसी दूसरे पर डिपेंड हो, जो किसी दूसरे पर डिपेंड हो। उत्पादकता सॉरी उपभोक्ता भी तीन प्रकार के हो सकते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। आगे डिटेल में पढ़ेंगे अभी हम पारिस्थितिकी और पारिस्थितिक तंत्र में। अब अगर ये उत्पादक है तो ये उपभोक्ता है। उपभोक्ता अपने भोजन का निर्माण नहीं करेगा बल्कि दूसरे पर आश्रित होता है। और जब कोई जीव जंतु दूसरे पर आश्रित होता है तो उसके लिए हम क्या शब्द यूज़ करते हैं? परपोषी। और ये क्या था? स्वपोषी। परपोषी हम जब कहेंगे जब ये स्वयं भोजन का निर्माण नहीं करता है, स्वयं भोजन का निर्माण नहीं करता है, जब ये स्वयं भोजन का निर्माण नहीं करता है तो हम इसे क्या कहते हैं? परपोषी। और परपोषी के अंतर्गत उपभोक्ता आते हैं। उपभोक्ता मतलब कौन से? जंतु पर्यावरण या जीव जंतु। अब बताइएगा, अगर जिस स्थान पर वनस्पति अधिक है तो कुछ जानवर ऐसे होंगे जो पत्तों को खाएँगे, कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो फूल को खाते हैं, कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो फल को खाते हैं, है ना? तो जहाँ पर वनस्पति की संख्या अधिक होगी, जहाँ पर वनस्पतियों की मात्रा अधिक होगी, वनस्पतियों की सघनता पाई जाएगी, निश्चित तौर पर वहाँ पर जीव जंतुओं की संख्या भी अधिक होगी। इसलिए कहा जाता है कि जहाँ पर वनस्पति पर्यावरण होगा वहीं पर जंतु पर्यावरण भी पाया जाएगा। और ऐसा नहीं हो सकता है कि जहाँ पर जंतु पर्यावरण हो वहाँ पर वनस्पति पर्यावरण का पाया जाना संभव नहीं है। हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अगर वनस्पति पर्यावरण है तभी ये जीवित रह सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जंतु पर्यावरण ना होने के कारण वनस्पति पर्यावरण जीवित ना रह सके। कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि ये प्राथमिक हो जाता है तो ये द्वितीयक हो जाता है। अगर ये प्राथमिक हो जाता है तो ये क्या हो जाता है? ये द्वितीयक हो जाता है। अब जंतु पर्यावरण में हमने ये तो बात कर ली कि उपभोक्ता होते हैं, उपभोक्ता तीन प्रकार के होते हैं, जीव जंतु इसमें शामिल है, मानव भी इसमें शामिल है, मानव सर्वोच्च उपभोक्ता के अंतर्गत आता है। तो इनकी जो क्रियाएँ होंगी, इनकी जो विशेषताएँ होंगी, इनके जो क्रियाकलाप होंगे, उनका अध्ययन जो है वो जंतु पर्यावरण में किया जाएगा। जैसे आप सीटेट का एग्ज़ाम पढ़ते हैं, सीटेट का आप एग्ज़ाम देते हैं, उसमें कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि वह कौन सा पक्षी है जो स्वयं का घोंसला नहीं बनाता। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, हमने कक्षा चार पाँच ऐसे प्रश्न आते थे, और कौन सा पक्षी है जो अपने घोंसले का निर्माण नहीं करता है, और कौन सा पक्षी है जो झटके से अपनी झटके से अपनी गर्दन को पीछे करता है।
विश्व का सबसे बड़ा स्तनधारी जंतु कौन सा है? तो छोटे छोटे लेवल के जो प्रश्न आ गए जंतु पर्यावरण के अंतर्गत आ गए। अगर यहाँ पर हम वनस्पति पर्यावरण के अंतर्गत बात करेंगे, यूपीटीटी में कई बार पूछा गया है, एक बीज पत्री पौधा, दुई बीज पत्री पौधा कौन से होते हैं? वनस्पति पर्यावरण के अंतर्गत। अदरक का हम कौन सा भाग खाते हैं? गाजर का हम कौन सा भाग खाते हैं? आलू का हम कौन सा भाग खाते हैं? प्याज का हम कौन सा भाग खाते हैं? किसके अंतर्गत आ गया? वनस्पति पर्यावरण के अंतर्गत आ गया। किसके अंतर्गत आ गया? वनस्पति। तो वनस्पति पर्यावरण के अंतर्गत आलू का कौन सा भाग खाते हैं, गाजर का कौन सा भाग खाते हैं, लहसुन का कौन सा भाग खाते हैं, अदरक का कौन सा भाग खाते हैं? अभी बताओ बाबू, ये भाग खाता कौन है? जंतु। तो जहाँ पर वनस्पति पर्यावरण होगा वहीं पर जंतु पर्यावरण का विकास होना संभव है। बोलेगा, बिल्कुल मैं स्लोली स्लोली चल रहा हूँ, एक एक चीजों को आपको समझाते हुए, ताकि आपको चीजें समझ में आ जाए। और देखिएगा, इसी आधार पर आपको अपनी समझ विकसित करनी है। आप एक बात अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा कि छोटी छोटी सीढ़ियाँ चढ़ेंगे तभी आप बड़ी सीढ़ी का मुकाम हासिल कर पाएँगे। बूंद बूंद से घड़ा भरता है। कई सारे एग्जाम्पल हैं ऐसे, कई सारे एग्जाम्पल हैं। आप छोटा छोटा पढ़िएगा, छोटा छोटा पढ़िएगा, अपना बेस बनाइएगा। मुझे नहीं मालूम आप इसके पहले कहाँ पढ़ते थे, कैसे टीचरों से पढ़ते थे, आपने अपने कॉलेज में क्या पढ़ाई की, किस संस्थान में आपने पढ़ाई की, उससे हमें कोई मतलब नहीं। जो भी टीचर होते हैं सब अपना बेस्ट से बेस्ट पढ़ाते हैं। अलग-अलग टीचरों का, प्रत्येक टीचर का पढ़ाने का नजरिया अलग-अलग होता है, समझाने का नजरिया अलग-अलग होता है, डायग्राम बनाने का नजरिया अलग-अलग होता है, ठीक है ना। तो आप अगर डायग्राम के माध्यम से, इस फ्लो चार्ट के माध्यम से तुलनात्मक रूप से अगर अध्ययन करते हैं तो ये ज्यादा बेनिफिट होता है, ज्यादा बेनिफिट होता है। अब देखिएगा, जब हमने यहाँ पर आपको जंतु पर्यावरण और वनस्पति पर्यावरण अच्छे से समझा दिया, तो यहाँ पर ये वनस्पति पर्यावरण का पूरा का पूरा पोर्शन ये चला जाता है आपका किसके अंतर्गत, विज्ञान के अंतर्गत। और जंतु पर्यावरण का भी पोर्शन किसके अंतर-, अंतर्गत चला जाता है, विज्ञान। अब विज्ञान में भी आपको यही पढ़ना है। आर कुमार सर आपको विज्ञान पढ़ाएँगे, राजकुमार सर आपको विज्ञान पढ़ाएँगे, यही चीजें वहाँ पर पढ़नी होंगी, यही चीजें वहाँ पर। तो आपको यदि तुलनात्मक रूप से पता रहता है कि हमें कौन सी चीजें पढ़नी है और कहाँ से प्रश्न बन रहे हैं, बहुत अच्छे से प्रश्न कर सकते हैं। अभी पिछले एक या दो वर्ष पहले ही, पिछले 2017 में या 18 में यहाँ से एक प्रश्न आया था, सरसों का पौधा, उसका सही आंसर सरसों था। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा द्विबीजपत्री है, ये प्रश्न पूछा गया था। द्विबीजपत्री पौधा कौन सा है, किसके अंतर्गत आ गया, वनस्पति पर्यावरण के अंतर्गत आ गया। और आपको पढ़ाया भी जाएगा, आप अच्छे से इनका आंसर दे पाएँगे।
आप अच्छे से इनका आंसर दे पाएँगे, ठीक है? तो आज हमने पर्यावरण पर्यावरण क्या होता है, पर्यावरण के प्रकार या पर्यावरण का विभाजन किस प्रकार किया गया, इस चीज़ को समझा। अब अगले लेक्चर में हम आपको समझाएँगे कि पारिस्थितिकी क्या होता है और पारिस्थितिकी तंत्र क्या होते हैं और किस एक दूसरे से किस प्रकार ये अंतर संबंध होते हैं, इनमें अंतर संबंध होते हैं, ठीक ना? वैसे संबंधित सारी डिटेल आपको रवि पी तिवारी सर के द्वारा दे ही दी गई है। साथ ही साथ में जो लोग नए हैं, आइएगा, आपका स्वागत है टारगेट ताल्लुक ऑनलाइन संस्थान में। और यहाँ पर आपको उत्तर भारत क्या पूरे विश्व के सर्वश्रेष्ठ मार्गदर्शक मिलेंगे। हम लोग अपने आप को शिक्षक नहीं कहते हैं, बल्कि मार्गदर्शक हैं। आपके अंदर जो ज्ञान है, उसी ज्ञान को सही रूप से हमें आपको समझाना है। आप लोग <laughs> बुरा मत मानिएगा, आप लोग भगवान हनुमान जी जैसे हैं, आपके अंदर बल है, आप चीजों को पहले से जानते हैं, लेकिन उन्हीं चीजों को हमें और अच्छे से आपको समझाना है, आपको यह बोध कराना है कि बाबू ये वाली चीज आप बहुत अच्छे से समझते हैं। वीडियो को अच्छे से लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करिएगा क्लास कैसी लगी, और जो भी हमारे पुराने छात्र हैं वो नए छात्रों को जरूर संबोधित करें, जरूर उन्हें बताएँ कि किस प्रकार से पूरे संस्थान के द्वारा आपके लिए मेहनत की जाती है। ठीक है दोस्तों, तो इन्हीं शब्दों के साथ बस आज की क्लास यहीं रखते हैं। जय हिंद।